आईए, आज हम सीखेंगे बॉर्डर निर्मान की कला बहुत ही कम रंगों की मदद से और बहुत ही आसानी से हम सीखेंगे कैसे स्टेज के ऊपर एक बॉर्डर का निर्मान करना जिस सर्फिस पे आपको काम करना है, सबसे पहले उसे साफ कर ले साफ करने के बाद हमने एक base coat सफेद रंका लगा दिया है base coat अच्छे से लगा लें अगर जरूरत है तो दो बार base coat लगा लें उसके बाद हमने pencil की सहायता से अपने निर्दिष्ट स्थान पर एक रिखांकन कर दिया है और हमने यहाँ पर border के लिए बहुत ही आसान motive को चुना है जो कि एक triangle है triangle के लिए हमने paper को fold किया और fold करके उसे triangle की shape में काट लिया है इस triangle के stencil को हम जहाँ पर रिखांकन करना है वहाँ रखेंगे और रखने के बाद हम stencil को वहाँ पर उभार लेंगे pencil की साहता से इस triangle को quarter group पर चीत रिद करें और आप पाएंगे एक बहुती सुन्दर और बिल्कुल समरूब triangle आपके निर्दिष्ट स्थान पर स्थापित हो चुके है एक बार जब triangle की रेखा रिखा रिखी उभर कर आ गई फिर आप कोई भी चटक रंग लें हम यहाँ पर लाल रंग के exterior हिमल्सन का प्रयोग कर रहे हैं जो की बाहरी दिवारों के लिए उभ्योगी होता है और इसकी मदद से हमने जो रेखा की त्थान था उसको काड़ा कर लिया बहुत ही सावधानी पुर्वक धीरे धीरे स्केल की मदद लेकर हम इन रेखाओं को काड़ा करते जा रहे हैं और लाल रंग की मदद से हम इसे स्थापित कर रहे हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं लाल रंग से हमने पॉर्डर के दो समानंतर रेखाओं को बना लिया है और उसके बाद ट्रैंगल के लिए हमने स्केल का प्रियोग करते हुए बिल्कुल सीथी रिगाएं एक रूप में खीचती है और फिर अब हम ट्रैंगल को धीरे धीरे भुपाते हैं पिल्कुल सावधानी से बिना किसी जल्दिबाजी के आप यहां काम करेंगे और देखेंगे इसका जो नतीजा है वो बहुत ही खुपसूरत उभर कर सामने आता है किसी भी विशेश आउसर पर आप इस तरह के बॉर्डर की कलाकृति का निर्मान कर अपने कारेक्रम की शुभा बढ़ा सकते हैं धन्यवाद